Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आज की जो वीडियो है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है, जैसा कि आप थंबनेल में भी देख ही चुके हो। तो गाइस आज हम बात करेंगे फीमेल डॉग की हीट के बारे में कि estrous cycle in female dog क्या होती है, हीट साइंस क्या होते हैं फीमेल डॉग के अंदर, और वो ऐसा कौन सा ऐसा टाइम है जिस टाइम हमें अपनी फीमेल डॉग की मेटिंग करवानी है ताकि हमें सक्सेसफुल मेटिंग गेट हो। अगर गाइज आप फुली नॉलेज चाहते हो तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। ये जो वीडियो है आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट एक टॉपिक रखती है, एक बहुत ही हंड्रेड परसेंट अहमियत रखती है। अगर आप एक डॉग लवर हो, एक डॉग ओनर हो और डॉग ब्रीडर ही क्यों ना हो, ब्रीडर के लिए ये स्पेशल एक वीडियो है। अगर आप इसे वॉच कर रहे हो तब आप कभी भी गलती नहीं करोगे। तो गाइस माइंड के अंदर सबसे पहले यही क्वेश्चन अराइज होता है कि जैसा कि हम फीमेल जो डॉग लेके आते हैं यानी पपी वगैरह लेके आते हैं, तो उसकी वो जो फर्स्ट हीट का टाइम क्या होता है, यानी वो फर्स्ट हीट कब गेन करती है। तो गाइस इसका जो आंसर रहेगा वो है नाइन से टेन महीने। तो गाइस ये भी जो नाइन से जो टेन महीने हैं ब्रीड वाइज वेरी करते हैं। जो गाइस स्मॉलर ब्रीड होती है वो अपनी जो ईस्ट्रस जो साइकिल होती है, हीट जो साइकिल होती है वो पहले ही कर देती है शो, यानी वो चार महीने या पाँच महीने की एज में ही आपको शो कर देगी। बट गाइस कुछ ब्रीड ऐसी होती हैं काफ़ी ज़्यादा जो लेट भी शो करती हैं। कई बार तो प्रॉब्लम ऐसी हो जाती है कि आपकी जो फीमेल जो डॉग है वो दो से जब तीन साल की हो गई है तब भी हीट देखी गई है, यानी वो फर्स्ट हीट में कहलाएगी। लेकिन गाइज ऑन एन एवरेज अगर हम बात करते हैं तब आपकी जो फीमेल जो डॉग है नौ से दस महीने की एज में फर्स्ट हीट गेन कर लेती है। तो गाइज अब हम बात करते हैं मेटिंग की। तो गाइज जब भी आपकी जो फीमेल डॉग नौ से दस महीने की हो गई है तब वो सेक्सुअली मैच्योर्ड हो चुकी है, वो प्यूबर्टी गेन कर चुकी है। बट गाइज मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा फर्स्ट हीट को आप कम करो, यानी उसे फर्स्ट हीट में आपको मेटिंग बिल्कुल नहीं करवानी, आपको फर्स्ट हीट छोड़ देनी है। जो सेकंड हीट आएगी, यानी जो हीट जो सेकंड हीट रिपीट होती है, कितने महीने बाद रिपीट होती है, छः महीने बाद ये रिपीट होती है। ध्यान से सुनो इस बात को, ठीक है। यानी एक साल में वो दो बार साइकिल चलती है और कब कब का इंटरवल रहेगा, यानी छः छः महीने का इंटरवल रहेगा। तो गाइस अगर एक हीट आ गई है अभी तो उसके छः महीने बाद सेकंड हीट आएगी। तब गाइस जो वो सेकंड हीट और जो थर्ड हीट का जो जितना भी जो इंटरवल होता है, अगर आप उसके अंदर मेटिंग करवा रहे हो तब आपका जो फीमेल जो डॉग है वो हंड्रेड परसेंट मैच्योर्ड वो मेटिंग हो जाएगी, यानी सक्सेसफुल हो जाएगी आपकी मेटिंग, और आपको अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे क्यूट से पप्स मिलेंगे जो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होंगे। तो गाइज बेसिकली अगर हम बात करते हैं हीट की, तो गाइज वो हीट के सिम्टम्स क्या हैं जो हम घर रहते भी देख सकते हैं कि हमारी जो फीमेल जो डॉग है वो हीट में आ चुकी है। सबसे पहले तो गाइज जैसा कि स्क्रीन पे भी आपको दिख रहा होगा, वल्वर स्वेलिंग हो जाएगी इसके अंदर। और जो गाइज जो मोस्ट एक एक्यूरेट जो सिम्टम है वो है गाइज वेजाइनल ब्लीडिंग, यानी वेजाइना से ब्लीडिंग आनी स्टार्ट हो जाएगी। मोस्टली केसेस के अंदर ये देखा गया है। इसके अंदर गाइज जो फीमेल जो होती है वो मेल डॉग के लिए एक अट्रैक्शन फील करेगी, यानी वो मेल डॉग के पास जाएगी, माउंटिंग की पोजीशन स्टैंड करेगी, जैसा कि स्क्रीन पे भी आपको दिख रहा होगा।
साथ में गाइस इसके अंदर मैंने जैसे ब्लीडिंग तो बताया है, एक गाइस एक ओपेक यानी जो एक क्लाउडी एक अपीयरेंस होती है उसकी, यानी वो एक वेजाइनल एक डिस्चार्ज होता है, आपको वो भी आना शो हो जाएगा। तो गाइस जो ये वेजाइनल जो डिस्चार्ज है गाइस कई बार पायोमेट्रा के केस के अंदर भी देखने को मिलता है। तो गाइज इसको आप अच्छे से डायग्नोज करवाओ एक एक्सपीरियंस vet से जो एक अच्छा एक डॉक्टर हो वेटनरी, और गाइज साथ में ही अगर वो एक पेट का प्रैक्टिशनर हो तो आप उसकी सलाह पर भी आप एक अच्छे vet के ज़रूर कॉन्टैक्ट में आए और अपने सारे डाउट क्लियर कीजिए। तो गाइज ये थे कुछ हीट के सिम्टम्स जो मैंने आपको बता दिए। तो गाइज अब मैं बात करता हूँ वो ऐसा टाइम कौन सा है जिस टाइम हमें अपनी फीमेल डॉग की मेटिंग करवानी चाहिए। देखिए गाइज जब साइकिल चल रही होती है, बेसिकली जो ये साइकिल होती है कितने दिन तक की होती है गाइज, 20 दिन तक की होती है, अप्रोक्सीमेशन लगा के हमने आपको ये बताया है। तो गाइज 20 दिन ये साइकिल चलती रहती है। तब गाइज आपको इस दौरान कब मेटिंग करवानी है, जब आपकी जो फीमेल की जो ईस्ट्रस साइकिल का जो टाइम है 10 से 14 डेज के बीच में चला गया है। एक्यूरेटी की बात करें यानी एक्यूरेसी की बात करें तो गाइज इलेवेंथ जो डे है उसके अंदर अगर आप मेटिंग करवाते हो तब आपकी जो फीमेल जो डॉग है 100% मेटिंग सक्सेसफुल हो जाएगी। जो गाइज ओवुलेशन की प्रोसेस होती है वो भी इसी ड्यूरेशन में एक रिलीज हो जाते हैं, यानी जिसे हम ओवा बोलते हैं। तो गाइज उसके अंदर मेटिंग करवाना, कोपुलेशन करवाना, कोइटस करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप एक सक्सेसफुल मेटिंग चाहते हो, एक सक्सेसफुल अगर आप एक प्रेगनेंसी चाहते हो। तो गाइज ये एक इंपॉर्टेंट एक पॉइंट था, इसलिए मैंने इस पॉइंट के ऊपर थोड़ा दबाव डाला है। तो गाइज अगर आप किसी भी वेटनरी असिस्टेंट, वेटनरी डॉक्टर किसी के पास जाते हो तो गाइज आपको वो जो वेटनरी जो होता है दो टेस्ट बताएंगे। एक तो गाइज होता है सीरम प्रोजेस्ट्रॉन टेस्ट। तो गाइज ये जो सीरम प्रोजेस्ट्रॉन टेस्ट होता है नाम से ही पता चल रहा है, इसके अंदर गाइज जो प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल चेक किया जाता है। तो गाइज जो मोस्ट एक्यूरेट जिसे हम टेस्ट बोलते हैं वो यही है। इससे गाइज हम डायरेक्ट बता सकते हैं कि इस टाइम ओवुलेशन हुई है, इस टाइम अगर आप मेटिंग करवा रहे हो तब आपकी जो 100% ओवुले, pregnancy गेन कर लेगी आपकी जो फीमेल जो डॉग है। तो गाइज ये जो टेस्ट होता है आपके जो वेटनरी जो डॉक्टर है वही करेंगे। साथ में गाइज एक टेस्ट और है जिसको हम बोलते हैं वेजाइनल साइटोलॉजी। तो गाइज ये कुछ दो एक इंपॉर्टेंट एक टेस्ट थे जो मैंने आपको बता दिए हैं। तो गाइस एक बात ज़रूर ध्यान देनी है जो मैं आपको प्रेशराइज कर रहा हूँ, आपकी जो डॉग की जो हीट की जो साइकिल होती है 20 दिन तक रहती है, उसके अंदर आपको करवाना है। और गाइस मैंने वीडियो का जो मेन जो एक कंक्लूजन निकाल के आपको बता देता हूं, गाइस 10 से 14 दिन की जब वो हीट साइकिल चल रही होती है तब आपको मेटिंग करवानी है अपने डॉग की। गाइस सक्सेसफुल प्रेगनेंसी हो जाएगी, बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा।
कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट गाइज ये ज़रूर ध्यान देना, आपको ये ज़रूर ध्यान देना है कि आपके, आपको ये पहले नोटिस कर लेना है कि मेरी, मेरे पास जो डॉग ब्रीड है वो कौन सी ब्रीड है, यानी वो स्मॉल ब्रीड है या वो लार्ज ब्रीड है, या आप थोड़ी एवरेज ब्रीड भी, यानी जिसे हम देसी डॉग भी बोल सकते हैं। तो गाइज ये कुछ आपको ध्यान में रखने वाली बात है। तो गाइज एक बात और अगर मैं आपको बताऊं, आपकी जो डॉग है जब फर्स्ट हीट गेन करती है तो वो ज़्यादा सिम्टम शो नहीं करती। तो गाइज लेकिन जब सेकंड जो हीट गेन करेगी तब गाइज बहुत सारे सिम्टम शो करेगी हीट के। अगर गाइज आपको फर्स्ट हीट में सिम्टम नज़र नहीं आ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपको नोटिस करने वाली कोई भी बात नहीं है। फर्स्ट हीट को आपको छोड़ना है, सेकंड और थर्ड हीट पे आपको मेटिंग करवानी है, मेटिंग का प्रोसेस करवाना है, बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। और गाइज मैंने आपको ये भी बता दिया है कि फर्स्ट हीट कितने महीने पे आती है, सेकंड हीट कब रिपीट करती है। गाइस छः महीने का इंटरवल लेके हम चलते हैं या छः से सात महीने का इंटरवल लेके हम चलते हैं। तो गाइस आज की जो वीडियो है हमने जो बनाई थी एक ब्रीडर के लिए स्पेशल है। अगर आप एक ब्रीडर हो और अगर गाइस आप एक पेट ओनर ही क्यों ना हो तो आपको भी पता होना चाहिए, अगर आपके पास फीमेल जो डॉग है आपको ये नॉलेज होनी चाहिए कि मुझे किस टाइम और किस टाइम जाके हमें मेटिंग करवानी चाहिए। और गाइज अगर आप एक हेल्दी अगर डॉग से मेटिंग करवाओगे, नेचुरल सर्विस कर अगर आप करवा रहे हो, आपको अच्छा रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा, आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहेगा। बट गाइज मैंने आपको पहले ही बताया था दो बीमारियां होती है, एक पायोमेट्रा होती है यानी पस भर जाता है यूट्रस के अंदर, साथ में एक और बीमारी होती है false pregnancy या जिसे हम pseudopregnancy भी बोलते हैं। अगर आपकी फीमेल डॉग इन दो बीमारियों से सफ़र कर रही है तो guys immediately near by vet से आप ज़रूर कॉन्टैक्ट करें, उनकी सलाह पर एक अच्छा एक ट्रीटमेंट करवाएं, इसका ट्रीटमेंट हो जाएगा गाइज, टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है। तो गाइज मैं आशा करता हूं आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए यूजफुल रही होगी। अगर गाइज आपका कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। और गाइज मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, वहाँ पे हमने एक पेज बनाया हुआ है the pet vision के नाम से, आप हमें वहाँ पे भी मैसेज कर सकते हैं, आपका रिप्लाई ज़रूर दिया जाएगा। और अगर गाइज मुझसे कोई पॉइंट छूट गया है, आपके मन में कोई डाउट है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।